Rajkummar Rao अच्छे एक्टर हैं, उनके अलावा बाकी सबने भी अच्छी एक्टिंग करी है। उनके लिए जिसने काम नहीं किया वो फिल्म ने काम नहीं किया उनके लिए। फिल्म की कहानी प्रिडिक्टेबल है, आपको देखते ही समझ में आ जाएगा कि अब होना क्या है। ऐसी फिल्में आपने बहुत सारी पास्ट में भी देखी हुई हैं। अगर आप बहुत ज्यादा बड़े फैन हैं Janhvi Kapoor के मेरी तरह, तो जाकर देखना चाहेंगे थिएटर में तो बिल्कुल देख लीजिए। और आपको लगता है कि थोड़ा अच्छा ठीक है यार टीवी पे देख लेंगे, ऐसा तो है नहीं कि Janhvi Kapoor ने ऐसा कुछ किया होगा जो हम टीवी पे नहीं देख सकते, ऐसा तो कुछ है नहीं। जय दोस्तों, मेरा नाम है Rrajesh और आप देख रहे हैं old famous honest reviews. Film वो आ चुकी है जिसके नाम में माही है, तो फिल्म की चर्चाएं होनी शुरू होती है। इसमें दो दो माही हैं, सात माही होते तो ये सुपरहिट फिल्म होती। लेकिन अभी ये फिल्म कैसी है ये जानने के लिए आप review को पूरा देखें। फिल्म के लीड रोल में है Rajkummar Rao, जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं महेंद्र अग्रवाल का। महेंद्र अग्रवाल एक एस्पायरिंग क्रिकेटर था किसी जमाने में, और ये देश की 140 करोड़ जनता की तरह है जिसको कभी क्रिकेटर बनना था जो नहीं बन पाया। बाकी तो कुछ लोग बन गए, उनका मैंने हटा दिया है क्योंकि हम जनसंख्या तो रोज की बढ़ रही है हमारी। इसके अलावा Janhvi Kapoor भी है दोस्तों फिल्म के अंदर, और <laughs> उनके कैरेक्टर का नाम है महिमा, और वो एक डॉक्टर है और वो बाद में क्रिकेटर बन जाती हैं। बहुत सुंदर है वो। ये दोनों लीड रोल में है। इनके अलावा और भी बहुत अच्छे अच्छे एक्टर्स हैं। Rajesh Sharma हैं, Kumud Mishra हैं, Purnendu Bhattacharya हैं, Zarina Wahab हैं, Abhishek Banerjee हैं। भर भर के अच्छी खासी बड़ी कास्ट है। लेकिन मैं बात करने वाला हूँ सीधा प्लॉट की। तो फिल्म की कहानी स्टार्ट होती है जहां पे महेंद्र अग्रवाल मिस्टर माही क्रिकेट खेल रहे हैं और वो रणजी तक पहुंच चुके हैं। एक अच्छे खिलाड़ी है, लास्ट बॉल पे शॉट नहीं मार पाते हैं और टीम हार जाती है। इसकी वजह से उनका नेशनल टीम में सिलेक्शन नहीं होता और उसकी वजह से आ, उनके पिताजी अब बोलते हैं कि अब बहुत हो गया, आम बच्चों की तरह आप काम संभालो, और वो उनका क्रिकेट खेलना छूट जाता है। पांच साल बाद दिखाते हैं कि भाई अब उनकी शादी होने वाली है। एक ट्रेनी डॉक्टर Janhvi Kapoor जी से उनकी शादी हो जाती है। पहले तो सबसे बड़ा काल्पनिकता यही है कि डॉक्टर कहाँ किसी बेरोजगार से शादी कर रही है यार, डॉक्टर डॉक्टर से ही शादी कर रही है, हमें तो वो दवाई नहीं दे रही है ढंग तमीज से। कैसे कोई उम्मीद भी कर सकता है कि एक जब पापा की दुकान संभालता है स्पोर्ट्स की, बस उससे शादी कर दी किसी डॉक्टर ने। मैं यही कहानी को बोल दूंगा कि भाई इसमें सच नहीं है, इसमें दम नहीं है। और वो भी Janhvi Kapoor जैसे सुंदर डॉक्टर। खैर उनकी शादी हो जाती है और Rajkummar Rao अपने सपने को वापस जीने की कोशिश करते हैं, फिर से क्रिकेट खेलने की कोशिश करते हैं, लेकिन अब उनके अंदर वो बात नहीं है, उनका सिलेक्शन होता नहीं है। एक दिन वो देखते हैं Janhvi Kapoor, अरे आप तो सुंदर होने के साथ साथ शॉट भी अच्छे खेल रही हो, आपको कैसे आया? फिर वो बताती है मैं भी कल क्रिकेट खेलती थी। भाई पूरा देश खेल चुका है, उसको एक पति चाहिए या पत्नी चाहिए ऐसी जो पूछ ले कि कैसे बना देता हूँ तुमको, तो वो बोलता है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा, मैं तुम्हें क्रिकेटर बना दूंगा। और उसके बाद Janhvi Kapoor भाई बहुत मेहनत करती है और वो अच्छा खेलना शुरू कर देती है, उनका सिलेक्शन अच्छे लेवल पे होना शुरू हो जाता है, वो अच्छा खेल लेता है। अब दिक्कत यह आती है कि उनके फेम से Rajkummar Rao को जलन होने लगती है, क्योंकि उन्हें भी फेम चाहिए था, उनको वो मिलता नहीं है सारा फेम। अब Janhvi Kapoor के आगे कैसे किसी कोई पूछेगा यार, ये तो लॉजिकल बात, तुम्हें पत्नी मिली हुई है उसके लिए तुम्हें खुश होना चाहिए, तुम्हें उसके बाद पत्नी का फेम भी चाहिए। बहुत बहुत काल्पनिक कहानी है यार, ऐसा मैं बिल्कुल सच्चाई के मार्क्स काटूंगा इसका। अब जो उनको चाहिए अटेंशन वो उनको मिल नहीं रही है, उन्हें अपनी वाइफ से ही जलन होने लगती है, चिड़न होने लगती है। वाइफ का करियर अच्छा लगता है, एज अ क्रिकेटर वो अच्छा करने लगती है, लेकिन उनके आपसी रिश्तों में मतभेद आने शुरू हो जाते हैं। कहानी कहाँ से शुरू होती है मैंने आपको बता दिया, कहाँ खत्म होती है ये जानने के लिए आप फिल्म देख सकते हैं। आपको कैसी लगी ये आप फिल्म देखकर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आप फिल्म के अंदर अच्छा क्या लगा उसकी बात करते हैं, तो भाई फिल्म के अंदर अच्छा ये लगा कि एक्टर्स ने अच्छा काम किया है, Rajkummar Rao, Janhvi Kapoor ने अच्छा काम किया और ये Janhvi Kapoor को ओवर द टाइम देख के समझ में आ रहा है कि वो मेहनत कर रही है और इंप्रूव भी कर रही है। तो यहाँ भी उन्होंने अच्छा काम किया है, मेहनत दिख रही है उनकी, एक अच्छे एक्टर बनने की ओर है वो। Rajkummar Rao अच्छे एक्टर हैं, उनके अलावा बाकी सबने भी अच्छी एक्टिंग करी है। उनके लिए जिसने काम नहीं किया वो फिल्म ने काम नहीं किया उनके लिए। फिल्म की कहानी प्रिडिक्टेबल है, आपको देखते ही समझ में आ जाएगा कि अब होना क्या है। ऐसी फिल्में आपने बहुत सारी पास्ट में भी देखी हुई हैं जहाँ सक्सेसफुल पत्नी से पति को जलन होना शुरू हो जाती है। प्रिडिक्टेबल कहानी है, क्रिकेट से रिलेटेड है, हमारा देश क्रिकेट को लेकर जुनूनी है तो इसलिए हम उस कहानी को पसंद करते हैं। क्रिकेट से जुड़ी जरूरी नहीं सारी कहानियां भी चलती है। चैन कुली की मेन कुली को छोड़ के कोई देश में अच्छी फिल्म बनी नहीं क्रिकेट को लेकर, जो हमारे दिल के करीब लगान है, उसको भी हमने बोर कहा था स्टार्टिंग में। तो फिल्म की कहानी में होती वो बात नहीं है, परफॉर्मेंस इससे जितना जस्टिफाई कर सकते थे उन्होंने किया है। फर्स्ट हाफ फिल्म का स्लो है, सेकंड हाफ में फिल्म पेस पकड़ती है, अच्छी फास्ट से भागती है। फर्स्ट हाफ आपको थोड़ा बोझिल लगेगा। फिल्म के गाने, एक गाना जो रीमेक गाना है उसको छोड़ के अभी तक कोई ऐसा गाना वायरल हुआ नहीं है। देखा तेनू पहली पहली बार वे, और वो तो दिल से ही निकला है Janhvi Kapoor को देख के, वो तो चलना ही था। अगर आप फिल्म के शौकीन हैं तो आप मेरे ढाई स्टार सामने टेबल पे रखें, अब सोच लीजिए देखनी है नहीं देखनी है। मैं फंसा देता हूँ यहाँ पे, अवॉइड कर सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा बड़े फैन हैं Janhvi Kapoor के मेरी तरह, तो जाकर देखना चाहेंगे थिएटर में तो बिल्कुल देख लीजिए। और आपको लगता है कि थोड़ा अच्छा ठीक है यार टीवी पे देख लेंगे, ऐसा तो है नहीं कि Janhvi Kapoor ने ऐसा कुछ किया होगा जो हम टीवी पे नहीं देख सकते, ऐसा तो कुछ है नहीं, तो जब आएगी तब देख लेना। बाकी आपको फिल्म कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं, अपनी राय लिखें, आपका review क्या है वो यहाँ लिखें। मैं सारे review पढ़ता हूँ, सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है भाई, बढ़िया कमेंट्स आ रहे हैं और कमेंट्स देते रहें ऐसे ही। बाकी हम कॉन्टेंट आपके लिए लेकर आते ही रहेंगे अगली वीडियोज में। तो आप इस video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। यूपीएससी video नेक्स्ट हम वही डालेंगे और बाकी दोस्तों वो डाला हूँ मैं।